Sirsa के अरोड़वंश चौक के पास 21 अगस्त को हुई 2.5 लाख रुपए की लूट के मामले में पुलिस के हाथ बड़ी कामयाबी लगी है। पुलिस ने वारदात को अंजाम देने वाले 4 लुटेरों को गिरफ्तार कर लिया है। आरोपी की पहचान सचिन, महान, अक्षय और दीपक के रूप में की गई है, जो Sirsa के ही रहने वाले हैं। जानकारी के मुताबिक कुछ दिन पहले सचिन उर्फ नोनी अपने दोस्त अक्षय और महान से बस अड्डे पर मिला था। इस दौरान सचिन ने दोस्तों को पैसों की जरूरत के बारे में बताया, जिसके बाद उसी ने अपने दोस्तों को दुकान मालिक के बारे में जानकारी दी, जिसके बाद लूट की वारदात की पूरी योजना बना ली गई और फिर रेकी कर वारदात को अंजाम दिया गया।
व्यक्ति अंकुश जिंदल हैं, उनसे 2,51,000 रुपये की जो है पिस्टल लगाकर और उनसे पैसे लूटे गए थे, बैग स्नैच किया गया था। इस संबंध में हमने सिटी थाना में मुकदमा नंबर 423 धारा 392, 397, 34 IPC arms act के अंडर हमने मुकदमा दर्ज किया था और इसमें हमारे SP साहब डॉक्टर अर्पित जैन जी के नेतृत्व में 3 टीमों का गठन किया गया था। इसको करने के लिए CIA Sirsa, city Sirsa और साइबर की टीमें, तो जो है सभी टीमों ने बड़ा अच्छा काम किया और CIA Sirsa ने कल इसमें 4 व्यक्तियों को गिरफ्तार किया है जो इस वारदात में इन्वॉल्व थे। उन व्यक्तियों के नाम इस प्रकार हैं। एक जो है सचिन उर्फ नोनी पुत्र रघुनाथ, जो कीर्ति नगर गली नंबर 7 का रहने वाला है। नंबर 2 महान उर्फ महाना पुत्र रोहताश, वो भी Sirsa का रहने वाला है। अक्षय पुत्र रामस्वरूप वासी सुख सागर कॉलोनी बेगू रोड Sirsa. और जो फोर्थ है उसका नाम है दीपक उर्फ टीपू पुत्र मोहनलाल वासी सुख सागर कॉलोनी Sirsa. ये जो हैं ये 4 व्यक्ति इसमें हमने गिरफ्तार किए हैं। तो जो हमारे सामने आया है कि इन्होंने ये आपस में बैठ के प्लानिंग की और इन चारों का ये था कि इन्हें पैसे की आवश्यकता थी और इस जो अंकुश है उसके बारे में इन्होंने पता लगा कि भाई ये पैसे अपने पास कैरी करता है बैग में और 10-12 दिन से ये इसके प्लानिंग कर रहे थे और इन्होंने रेकी भी की है, वारदात से पहले दिन भी रेकी की है।
लूट की पूरी वारदात सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई थी। सीसीटीवी में दिखाई दे रहा है कि आरोपी दुकान में लूट के इरादे से जा रहा है और वारदात को अंजाम देने के बाद बाइक से फरार हो रहे हैं। पुलिस ने आरोपियों से वारदात में इस्तेमाल की गई बाइक बरामद कर ली है और लूट की राशि बरामद करने के लिए कोर्ट से रिमांड मांगने की तैयारी शुरू कर दी है।
और जिस दिन वारदात की है उससे पिछले दिन ये इसकी शॉप पे भी जाके और जो इसका सीमेंट वगैरह की शॉप है उस पे जाके रेट वगैरह भी पता करके आए हैं।
और जो जिस दिन वारदात हुई है 21 तारीख को, तो उस दिन जो दीपक नाम का व्यक्ति है ये बाहर शॉप के बाहर बैठा था कि जैसे ही अंकुश आए तो वो इनको सूचना दे कि भाई वो आ गया है। और जो सचिन नाम का व्यक्ति है जिसकी एक चाय की दुकान है, चाय की दुकान उसकी पहले तो इधर मंडी के पास थी और अब ऑटो मार्केट में है। तो ये सचिन है, ये बाइक चला रहा था और जो बाकी दोनों व्यक्ति रह गए हैं अक्षय और महान, ये वो व्यक्ति हैं जो एक्चुअली दुकान के अंदर गए और जिन्होंने उसको पिस्टल दिखा के पैसे स्नैच किए हैं। अक्षय के हाथ में, जो अब तक पूछताछ में आया है कि अक्षय के हाथ में पिस्टल थी और महान ने जब वो पिस्टल उसने दिखाई तो उसने वो बैग स्नैच उससे लिया अंकुश से, और वो उसके बाद जो है सचिन की बाइक पे बैठ के वहाँ से भाग गए। तो ये इसमें फ़िलहाल जो है एक पिस्टल 315 बोर और 2 कारतूस रिकवर किए गए हैं। और इसमें आगे जो रिकवरी है, जो लूट की राशि है 2,51,000 रुपये, इनका रिमांड लिया जाएगा और रिमांड के दौरान मैक्सिमम से मैक्सिमम जो रिकवरी है वो की जाएगी।
बहरहाल पीड़ित अंकुश के साथ हुई लूट की वारदात को पुलिस ने 72 घंटों में सुलझा लिया है। मामले की शिकायत मिलने पर 3 टीम गठित की गई थी। वारदात से एक दिन पहले सचिन उर्फ नोनी अपने दोस्त दीपू के साथ अक्षय और महान से बस अड्डे Sirsa पर मिला और उसने अक्षय और महान को अंकुश की दुकान दिखा दी। दोनों ने सीमेंट का भाव पूछने के बहाने अंकुश की पहचान की और फिर मौका मिलते ही लूट को अंजाम दे दिया। Sirsa से सतनाम सिंह, पंजाब केसरी टीवी।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।